Hello everyone, is it true that only a software engineer can get the job in Abroad? It's not too right. So today I will discuss about this topic. Let's start. सिर्फ software engineer ही Abroad जा पाएंगे. ऐसा कहां तक सही है? ऐसा नहीं है. नेटवर्क इंजिनर्स भी Abroad जाके जॉब कर सकते हैं. नेटवर्क इंजिनर्स भी बाहल जॉब कर सकते हैं. सिर्फ software engineers ही नहीं जॉब कर सकते. तो इस topic को मैं discuss करता हूँ आपके सामने. अच्छा ये topic लोगों में इस चीज़ को लेके लोगों में बहुत सारी doubts हैं. बहुत सारे लोगों में myth बने वे हैं. कि networking line में अगर हम आ गये हैं, तो हमारा future bright नहीं है. आपको आपको अच्छा पैकेज और अच्छा future आपको define होगा. networking में ऐसा क्या है, क्यों लोगों के दिल और दिमाग में ये problem है, ये doubts हैं कि network में carrier अच्छा नहीं है, growth नहीं है. Europe, बहुत ही countries जाके job करते हैं, और सबसे बढ़ा difference ही software और network में ये है, कि software में जो projects होते हैं, जो offshore projects होते हैं, onsite जो बंदे जाते हैं, उनको time duration होता है, projects का वो काम होता है, in software's, network में long term projects होते हैं, तो mostly projects होते हैं, two years, three years, and max to max four years तक जाते हैं. तो सबसे बढ़ा difference यही है, कि network में आपकी job secure है, software में job एक time तक secure है, अगर आप upgrade करते हैं, तो दोनों में, अगर आप upgrade करते हैं, तो आपका survival है इन दोनों ही field में. Software में भी आपको survive कर सकते हैं, network में भी survive कर सकते हैं, अगर upgrade नहीं कर रहे हैं, तो आगे चलके problem होगी. तो यह है, अपने mind से यह चीज़ निकाल दें, कि software वाले बंदे बाहर जाते हैं, network वाले बंदे नहीं जाते हैं, network में आपको बहुत सी opportunities बाहर जाने की मिलेंगी. मैंने भी one year, US में, work किया है as a network engineer, so मुझे experience है, exposure है भाहर का, so यह सब misconceptions बनाए वे हैं लोगों के, ऐसा विलकुल नहीं है, आप लोग एक mindset रखिये, और अगर interest है network में, तो जरूर network में आईए.